अग लास्ट टाइम में इस क्वेश्चन पर थे विचर फॉल्लीवंग इस डिफरेंट तो हम आज हम इसको देखते हैं कि कौन सांसी इसमें से डिफ्रेंट है अब हम देखें कि यह भी 15 के एक्वल है अगर हम इन सारों को प्लस करें तो वन फ्लाए वन फ्लास पाइव शिट्स नाइन 15 के बराबर होगा और 8 प्लस 3, 11 प्लस 4, 15 के बराबर होगा Similarly 6 प्लस 5, 11 और 4, 15 2 प्लस 5, 7 7 और 8, 15 और इस तरह भी हम अगर करें तो 10 और 15, हम जिस तरह भी जाएंगे यह 15 ही बना रहा है तो हम इस जगह जाके देखते हैं कि क्या है यह हमारे पास है 9, 9 और 6, 15 इसमें भी ठीक है और 7 प्लस 12 7 प्लस 5, 12 प्लस 3, 15 और यह भी क्या होगा 11 और 4, 15 और हम अगर इस साइट पर जाके देखें तो हमारे पास क्योंगा 7 और 8, 15 Similarly हम जिस तरह भी देंगे हमारे पास 15 होगा इस तरह 12 और 3, 15 10 और 5, 15 9 और 6, 15 11 और 4, 15 यह हमारे पास साइट रेलेशनशिप सैटिस्फाई हो रहे है 9 और 6, 15 तो हमारे पास जो है 10 और 5, 15 12 और 3, 15 ठीक है हमारे पास लेकिन अगर हम यह साइट पर देखें तो 4 और 2 जो है 6 होता है Similarly यह 5 और 7 12 होता है तो यह जो डी है ऑप्शन डी यह थोड़ा डिफरेंट हमें लाग रहे तो यहीं होगा लेकिन यहां पर देखें दस फिफ्टीन 15, 15, 15, 15, 15 तो यह हमारे पास जो है यहां पर ऑप्शन डी जो है वो टोटली डिफरेंट है तो हम इस ऑप्शन डी के साथ जाएंगे के यह जो हमारा जो है रिलेशन्चिप सैटेस्फाइड नहीं कर रहा क्योंकि विचाब फॉलेंगे तो डिफरेंट का सवाल है अब अब यह भी एक इंट्रस्टिंग सवाल है क्वेस्टन नमबर 54 है कि यह रिलेशन्चिप हमने फाइंड करना है कि किस तरह से यह हमारे पास 54 में यह हमारे पास क्वेस्टन का का जवाब क्या कर दिया फाइफ की फावर तरी सिमिलरली यह अगर आप देखें तो एटी बान क्या होता है फॉर की पावर है ठीक है थ्री की पावर जो फॉर है वह एटी वान होगा कैसे थ्री थ्री नाइन नौटिन साइस ताइस और चार हिएटी बान में थ्री पावर फॉर मारे पास अगर हम यह देखें तो यह फाव नेे फाईव की है और सिक्स की पावर फ्री करके टू हमारे पास क्या बना दिया तो 16 बना दिया थीके ध्रम्यान हम देखें तो यह क्या है थ्री की पावर यह अगेन क्या है फॉर है ठीक है तो यह इन्हों ने एटी वन कर दिया है अब हम इस इसके कंक्लूजन आप अगर आप जहन में थोड़ा सा बनाएं तो आपको एक चीज पता चल जाएगी कि यह फाइव जो है वो ट्राइंगल में तो इसी वज़जे से इसकी पावर फाइव की पावर त्री ली गई है और यह फॉर एक जो है स्क्वेर में है तो स्क्वेर फॉर कॉर वान नहीं थी वान नहीं थी तो सिमिलारी हम नाइन से शुरू होने वाली चीजने देखेंगे लेकिन सारी नाइन से अप्शन है तो मारी एक और लेकिन फॉर टू पावर, जो हमारे पाश going चीज कन बराबर होताका है और तो गोह होता है एक आ हमारे पास क्या होगा 64 अब हम 64 वाले आप्शन देखें तो हमारे पास वह भी ज्यादा हैं लेकिन नाइन के बास 64 से शुरू होने वाले सिर्फ दोई हैं या सी और या डी लेकिन अगर हम टू की पावर हम देखें तो ये वन टू थृ फॉर फाइव six अब हम टूटी पावर शिक्स देखेंगे क्योंकि टूटू शिक्स के अंदर एंड ख्लोजड है तो हमारे पास अगर टूटी पावर अगर फाइफ हो तो वह सिक्स्ट थाटी टू होती है अगर सिक्स हो जाए तो यह सिक्स्टी फोर हो जाती है तो हमारे पाद जो आप्शन होगा वो आप्शन डी ही कोरेक्ट है ठीक है फोर टूपावर थ्री सिक्स्टी फोर फिर आगे सिस्टी फोर टूटू पावर शिक्स और नाइन की पावर वह ही तो आप्शन डी हमारे पास और जो चीज आगया अगर ट्राइंगल में है तो थ्री है अगर रेक्टेंगल में है तो फूर है कि इंट्रस्टेंग कुइस्टिंग के हमारे पास एक रिलेशन सिप्स हैं जहां पर हमने फांड करने एफ-वन का फंक्शन लगाए तो टू आगया एफ-टू है तो यह सग्स आगया है तो ट्वेल आगया है और एफ-पॉर है तो ट्वञटि और FN का क्या होगा यहां पर हम अगर देखें तो हमारे पास एक चीज आ रही है कि जो चीज जिस चीज के अंदर है उसकी हम F1 है तो हम इसकी पावर 1 करके प्लस इसमें 1 एड़ की है ठीक है तो तब जाके हमारे पास जवाब 2 आया है तो यह सिक्स हो जाएंगा ठीक है तो यह सिमिलर्ली हो जाएगा पावर एंड प्लस एन तो यह रिलेशन्शिप हमें फाइंड करना है अगर एक विशी जवाब में है तो यह आप्शन डी ही है कि इस रिलेशन्शिप के तहट यह क्वेस्टन्स बनाए गया है अब हम और आपस जाएंगे के 56 में हमारे पास कैया है यहां पर हमारे पास एक्स वाई ज Gay तो यह हम देनके हैं अगर हम यहां पर सिम्पली हमारे पास से एक उसी तरह के नह रिलेशनशिप से ओए कि herecrates के यह हमारे पास चीज़ेंगख सब्सक्राइज़ आ गर हम देखें तो एक स्टार है एक वहीं पेंटागोन है नहीं बिलक edits वाली शकल है और एक यह जो है हमारे पास के तो स्क्वेर है यहां पर है अब है स्टार आ तो हम क्या सो सकते हैं कि यहां स्तार आ सकता है लेकिन कैसे धार यहां पर स्टार आयेगा तो इस टो हम है नीचे जाके तो इसольшे मैं स्काइब करते हैं हम हमारे पास नीचे जो है A B C D E के हिसाब से ऑप्शन दीगें कि X क्या है Y क्या है और Z क्या है अगर हम S की जगन स्टार लगा है तो स्टार इसमें आ सकता है लेकिन अगर हम let's say के देखें कि स्टार अगर जहां पर आएगा तो यहां पर जो है वो स्टार किसी चीज को डिस्टव तो नहीं कर रहा भलक्र नहीं कर रहा है और अगर हम इस चीज में सकता है वाई की जगन क्या है QUासरी की अगर हम डॉट लगा तर्चे कि यह आपने सारह फांड D ही होगा लेकिन हम देखते हैं क्या option D satisfy करता है इस चीज़ को अगर वाई की जगा हमने क्या लगा है डॉट लगा है close लो ठीक है तो यहां पर कोई और डॉट इसमें नहीं है और यहां पर यह चीज़ आ गई ठीक है अब अगर जहां पर एक डॉट है यह स्टार है यह तो इसके लावा इसमें क्या चीज़ बचेगी यह डबा तो हम यह देखते हैं कि इसमें डबा कहीं और तो नहीं है नहीं है इस लाइन में और इस लाइन में स्टार है एक डबा है और यह फोर कॉर्नर जो है फिल्ड है उसके लावा इस चीज़ मे क्या आएगी इस चीज में एक और डॉट आ सकता है यह बिलकुल हमने डॉट लगा दिया डॉट इसमें भी कहीं नहीं ठीक है अब इसमें डॉट है स्टार है तो इसमें वो जो है फिल्ड जो है वो पेंटागोन आ जाएगी बिल्ड फॉर कानल वाली सोरी अगर यहीं है तो से एक डबा जाएगा तो यह सब्सक्राइब धैसर कि की बिल्स टॉ ना जाएगा तो आप ने यह सारी सब्सक्राइब कर दो होने हैं अब यह 57 नमबर क्वेस्टन है और यह भी एक इंट्रस्टिंग क्वेस्टन है कि अगर हम देखें जहां पर तो हमें कुछ थोड़ी बहुत चीज इसमें मौलूमात दे दी गई हैं हम अगर देखें तो जहां पर दो यह हैं और यहां पर दो फाइफ है इसका मतलब ह है हमारे पास क्या है फाइफ है सिमिलरली आप इसमें भी देखें तो यह फाइफ है और दो यह हैं तो दो फाइफ हैं अब हमारे पास सेवन क्या है अगर हम गोर से देखें तो हमें यह नजर आ जाएगा कि जो हमारे पास सेकंड लास्ट है सेकंड लास्ट यह एस ठीक है स पहां पहुए देखें तो हमारे पास हों छो है नो सकिन फिर फिर नुद धाब ऑयां यह वहां तो जहां पर भी हमारे पास सैकंड है ठीक है हमार वह यह भी लास्ट था तो यह सैकंड पहाएगा और 5 टीक है तो यह हम जेवारॉपशन बेखेंगे जिसमें5 ओ तो तीन में ना 5 अ उस पर है सैकंड आपश्जन पहा अगर हम देखें तो इसमें S क्या होगा? अब ये आपने ने देखना है कि अगर ठीक है दो five clear हो गए अभ एस और Y क्या है? अगर आप देखें तो S इसमें Y है ठीक है? अब इसमें Y है तो इसमें Y जो है वो हम इसको seven ही clear करेंगे एक सेके लास है उन्होंन्होंने बिलकुल epistad zaten का लाक्रस्ट को क्यूंकि यहां पे सेवन है तो यहां पर यह वाइग है तो इसका मतनब भाइग किया है सेवन है सेवन है लेकिन हमा की दूरोत नहीं है यहां पर सेवन नहीं है ठीखे मैं हगसे सेवन क्या होगा है समारे पास टू होगा ठीक है हमारे पास वह ऐसी बचा वो है त्म हमारे पास क्या है हमारे पास फाइफ स्व moeten लेकिन यहांपे वह सेकंड था और उसको लास्ट पे ले गए एकर सेकंड वाला यह देखे हमारे पास ऐसे जो है वो टू है ठीक हम यह इसको भी किलियर कर दें लेकिन हम यह समझ भी कोशिक कर रहे हैं कि अगर एक मन मैं यह ड्राइंग थोड़ी सी मैं मिठा दूं किलियर कर दूं हमने यह देखना है कि जहां पर ना जो लास्ट वाला थ यह दोबारा यह हमारे पास लास्ट में था ठीक है अब उन्होंने यह क्या किया कि इसको सेकंड लास्ट में ले ठीक है मतब सेकंड पे कर दिया एस हमारे पास सेकंड पे था तो इसको फस्ट पे कर दिया ठीक है फस्ट पे कर दिया और एस था हमारे पास क्या टू अब हमारे पास पहले एस फास्ट में है ठीक है अगर मिसके आखर यह मैं जाता है यह टू वाई इकल टू जो सेकंड लास्ट होता है वो लास्ट में चला जाएगा यहां पर सेकंड लास्ट आर है तो यह लास्ट में चला जाएगा हमारे पास यह जो है आर है वान के बराबर ठीक है हमारे पास जो एस है वो एस किसके बराबर था हमारे पास फस्ट क्या आए नम्र एक है कि जो सैकंड लास्ट है वह फस्ट प्याओ केट जो आप्शन है वो किसकी दरफ जाएगा औप्शन एकी तरफ ठीक है ऑप्शन है हमारे पास पॉरेक्ट होगा झाल झाल